हेलो एवरीवन, नमस्ते। तो आज का जो टॉपिक है वो ये है, what unexpected blessings are coming in your life soon. और ये एक general reading है और timeless भी है और ये बोथ मेल्स और फीमेल्स दोनों के लिए है। तो पहले देखते हैं कि आपके कार्ड्स क्या हैं। तो आपके कार्ड्स हैं justice card and six of swords card, ठीक है। तो आपका जो बर्थ चार्ट है उसका एसेंडेंट साइन, सन साइन या मून साइन जो है वो स्पेसिफिकली एयर एलिमेंट से बेस्ड होगा। मीन्स आप एक जेमिनी, लिब्रा और एक एक्वेरियस पर्सन आप हो सकते हो और लिब्रा यहाँ पे स्ट्रॉन्गली शो कर रहा है, और एल्स आप एक वाटर एलिमेंट के पर्सन भी होने के चांसेस हैं। यहाँ पे कैंसर और पाइसेस स्ट्रॉन्गली दिख रहा है मुझे, ओके। तो पहले मैं आपके करंट सिचुएशन के बारे में कुछ बात करूँगी, आपके नेचर के बारे में कुछ बात करूँगी एंड then हम लोग मूव करेंगे आपकी लाइफ में क्या अनएक्सपेक्टेड ब्लेसिंग्स आने वाले हैं, ठीक है। तो पहले आपके बारे में, तो आपका जो नेचर है ना वो बहुत ही ज़्यादा जस्टिस साइड से होगा। आप एक जस्टिस लवर पर्सन हो, आपको झूठ से सख्त नफरत है, बहुत ही ज़्यादा ऑनेस्ट पर्सन हो। जहाँ आपके करियर फाइनेंसेस की बारी आई I mean mean, बात हो रही है तो आप बहुत ही ज़्यादा लॉयलिटी के साथ, ऑनेस्टी के साथ काम करना पसंद करते हो। एंड जहाँ बात आपके लव लाइफ की आ रही है, आपकी जो लाइफ पार्टनर हैं या होने वाले हैं होंगे, उनके प्रति आपका एक लॉयल साइड हमेशा रहेगा। आपको किसी को भी चीट करना पसंद नहीं है। बहुत ही ज़्यादा लॉजिकल साइड से आप हो। आपको हर चीज़ में कारण ढूँढने का एक बचपन से ही आपका एक साइड रहा है। हर चीज़ क्यों हुआ, कैसे हुआ, क्यों, कब, कैसे, इस सब चीज़ों के बारे में जानने का शौक़ ना आपको बचपन से ही रहा है। आप बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस पूछते थे बचपन में। खुद के पेरेंट्स के आपको आप पूछो कि या फिर अपने फ्रेंड्स के साथ हो या कोई भी किसी भी बड़े इंसान के साथ आप हो, आप हमेशा उनसे क्वेश्चंस पूछ पूछते ही रहते थे। आपको हमेशा हर एक चीज़ के बारे में इन डेप्थ जानने की एक इच्छा हमेशा आपके मन में रहती है। और आप जब भी किसी के साथ बात करते हो ना, एट that time आप में एक स्ट्रॉन्ग लॉजिक साइड दिखता है। आप फालतू की बातें, फालतू की मजाक आप ज़्यादा, इतनी ज़्यादा आप नहीं करते हो। कम बात करोगे, स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करोगे, टू द पॉइंट आपका हर एक चीज़ रहता है।
ओके, और यहाँ पे मुझे ज़्यादातर लोग जो भी ये रीडिंग आप देख रहे हो ना, आप गवर्नमेंट सेक्टर से बिलोंग कर सकते हो या फिर लॉ फील्ड से, डिफेंस फील्ड से ज़्यादा मुझे यहाँ पे दिख रहा है। आइदर आप एक आर्मी ऑफिसर हो सकते हो, पुलिस ऑफिसर हो सकते हो, डिटेक्टिव स्पाई जो बोलते हैं वो सब हो सकते हो, या फिर एक लॉयर होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं। अगर आप ये सब फील्ड में नहीं हो और अभी आप पढ़ाई कर रहे हो तो आपको इस फील्ड में जाना चाहिए। आप ट्राई करो, आपके चांसेस हैं, क्योंकि आप में वो मेहनत दिख रही है यहाँ पे, आप में वो ऑनेस्टी, वो जस्टिस साइड बाय बर्थ है, इसीलिए आप ये सब काम में बहुत अच्छा कर पाओगे। या फिर गवर्नमेंट जॉब में आप ट्राई कर सकते हो, आपके बहुत चांसेस रहे हैं। और आपके फैमिली में आपके मदर साइड से या फादर साइड से कोई एक इंसान इस सब फील्ड में भी बिलोंग करते हैं, तो आपको अगर कुछ इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए होगा ये सब फील्ड में एंटर करने के लिए, तो आप उस पर्सन से पूछ सकते हो। तो अभी बात करते हैं आपके करियर और फाइनेंसेस की। तो आप बहुत ही ज़्यादा फेयरली डिसाइड करते हो हर एक चीज़ को। जज भी यहाँ पे दिख रहा है, कोई कोई लोग जज भी हो सकते हैं या फिर फ्यूचर में आप जज भी बन सकते हो। आपका प्लस पॉइंट और स्ट्रॉन्ग पॉइंट करियर लाइफ में ये है कि आपकी ऑनेस्टी, आपकी हार्ड वर्किंग, जो कि आपको आगे लेके जाएगा। और जहाँ बात आपके फाइनेंसेस की आ रही है, आप बहुत ही ज़्यादा स्टेबल पर्सन हो। यहाँ पे स्टेबल पर्सन मेरे कहने का मतलब ये है कि आप ना एक ऐसे पर्सन हो कि आपको ये पता है कि आपको पैसे सेव भी करना है फ्यूचर के लिए और प्रेजेंट लाइफ में भी आपको पैसे यूज़ करना है। So you know how to balance कि कितना आपको खर्चा करना है, कितना आपको सेव करना है। तो वो एक चीज़ आप में बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। देन जहाँ बात आपकी लव लाइफ की आ रही है ना, आप अभी एक ऐसे पर्सन हो जो कि आपके जो लाइफ पार्टनर होंगे या होंगी आपके लाइफ में, उनके प्रति बहुत ही ज़्यादा लॉयल हो। आप एक बराबरी जिसको बोलते हैं ना, वो आप आपके लाइफ पार्टनर में आप देख सकते हो, वो रेस्पेक्ट आप देख सकते हो उस पर्सन की आँखों में आपके लिए, जो कि बहुत बड़ी बात है। और आप वो रेस्पेक्ट देते हो उस पर्सन को उतनी, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है रिलेशनशिप में। And now you are a person who is ready to compromise like anything to get that person. यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ की बात ये नहीं है कि आप कुछ भी गलत सलत चीज़ कॉम्प्रोमाइज़ करो, नो। आप मतलब रिश्ता को बचाने के लिए मतलब अगर आपको गुस्सा थोड़ा आता है so you are now ready to control your anger to handle the situation उस तरह की चीज़ें, ठीक है? और यहाँ पे जो मुझे दिख रहा है ना रीसेंट पास्ट में आपने बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशंस को झेला है। कुछ लोगों के लिए करियर और फाइनेंसेस के बेस्ड में आपने बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स झेले हैं, क्योंकि आप एक ऑनेस्ट साइड से हो, आपको जुगाड़, अगर आप जुगाड़ पे जाते भी हो ना तो इसलिए जाते हो ताकि सही काम को गलत तरीके से भी हो, लेकिन सही काम को आप कंप्लीट कर पाओ, इसीलिए। लेकिन आपकी एक क्या बोलते हैं उसको, उतनी वैल्यू आपको नहीं मिली जितनी आप डिज़र्व करते थे, ठीक है। लेकिन आपने जो भी झेला है ना, जितनी भी स्ट्रेस आपने झेली है पास्ट में, आपके वर्क फील्ड में है, वो सब एक फेज था, वो क्रॉस हो चुका है और बहुत ही जल्दी आपको एक प्रमोशन मिलने वाला है और एल्स आपको एक न्यू जॉब की ऑफ़र मिलने वाली है विथ हाई पेड सैलरी। और अगर आपको प्रमोशन मिल रहा है तो आपको हाई पेड सैलरी मिलेगी। अगर आपको एक जॉब ऑफ़र होगी तो आप जहाँ पहले काम करते थे वहाँ से आपको एक जॉब ऑफ़र होगी with a very good post, क्योंकि आपकी ऑनेस्टी और लॉयलिटी के कारण वो कंपनी आपको फिर से हायर करेगी। तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ें आने वाली है करियर लाइफ में। जो लोग ये रीडिंग को करियर बेसिस में देख रहे हो उनके लिए ब, आ, बता रही हूँ, ठीक है। और जहाँ बात आपके फाइनेंसेस की आ रही है, आप पास्ट में actually you know how to handle financials, लेकिन कभी कभार क्या होता है ना, आप बहुत ही ज़्यादा खर्चा भी करते हो, जो कि बुरी बात नहीं भी है, लेकिन फ्यूचर के लिए आप थोड़ा ज़्यादा सेव करना शुरू कर दोगे। You will notice कि कुछ कुछ ही दिनों में ना आपको पता नहीं कैसे आपको फील होगा and you just start saving money. आप मनी सेव करते जाओगे, जितनी भी अर्निंग होती होगी ना आप सेव करते जाओगे, और वही चीज़ें ना आपको फ्यूचर में बहुत काम आने वाली है। ये था करियर और फाइनेंसेस के बारे में, जो लोग ये रीडिंग को करियर और फाइनेंसेस के लिए देख रहे थे, ठीक है। अभी आते हैं आपके लव लाइफ के बारे में। तो यहाँ पे दो सिचुएशन है। पहले मैं सिंगल्स के बारे में बता रही हूँ, जिन्होंने आज तक कभी किसी को डेट नहीं किया है, उन लोगों के बारे में। तो आपकी लाइफ में एक रिकॉन्सिलेशन है, आपके किसी चाइल्डहुड फ्रेंड हो सकते हैं या फिर आपके स्कूल कॉलेजेस में आप जिनके साथ पढ़ रहे थे, आपके एक बेस्ट फ्रेंड थे, उनके साथ होने वाला है।
ओके, और वही इंसान आपके फ्यूचर में आपके लाइफ पार्टनर बनेंगे। ये सिंगल्स के लिए था। और वो इंसान कौन है, you know that. और जब आप आखिरी बार उस इंसान से मिले थे, आपका फाइट हुआ था उस इंसान के साथ। No fight means verbal fight, okay, किसी चीज़ से आप दोनों लड़ाई करे, कर लिए थे, इस टाइप की चीज़ें। और अभी आते हैं उन पर्सन्स के बारे में जो लोग पहले डेट कर चुके थे और सेपरेशन से गुजर रहे हो आप लोग। तो आप लोगों के लिए मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि जो सेपरेशन हुआ था ना, वो आपको एक चीज़, एक लेसन सिखाने के लिए डिवाइन ने करा था। आपको कुछ सीखना था उस ड्यूरेशन में, जो कि आपने सीख लिया है। आपका हीलिंग जो स्टेज था वो कंप्लीट हो गया है। Now you are a person who knows how to handle the situation, how to compromise for someone. अगर आप किसी से बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हो तो आपको भी थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि सामने वाला जो है ना, उसके भी कुछ फीलिंग्स है, उसके भी कुछ चीज़ें हैं जो कि वो बिलीव करते हैं, जो कि वो मान के चलते हैं। सो आपने वो सब चीज़ें सीख ली हैं। Now you are completely ready to meet the person. तो आपका भी रिकॉन्सिलेशन होगा, लेकिन सेम पार्टनर के साथ होगा जिनके साथ आप पास्ट में रिलेशनशिप में थे। ओके, और ये जो रिकॉन्सिलेशन होगा ये सडन होगा, सरप्राइजिंगली आप ये पर्सन से मिलोगे एंड आप दोनों को ही फील होगा कि आप दोनों को डेट करना चाहिए। और लेकिन ये फ्यूचर में आप नोटिस करना, फ्यूचर में ना आप बहुत ही जल्दी मैरिज तक पहुँच जाओगे, शादी करना चाहोगे दोनों, और ये बहुत ही लॉन्ग टर्म चलेगा भी, ठीक है। तो अभी देखते हैं कि मैंने तीन कार्ड्स निकाले हैं आपके करंट सिचुएशन के बारे में, फिर आपके ब्लेसिंग्स पे जाएँगे। हार्ट ब्रेक, अभी आपका हार्ट ब्रेक चल रहा है, चाहे आप सिंगल हो चाहे आपका ब्रेकअप हो गया हो, आ, मतलब सिंगल हो मतलब आपने किसी को आज तक डेट नहीं करा है, या फिर अगर आपने डेट किया है तो आपका सेपरेशन हो गया है। दोनों ही केसेस में आपका हार्ट ब्रेक है क्योंकि आपके लाइफ में कोई नहीं है। आप एक्चुअल में ना आप चाहते हो कि आपके लाइफ में कोई आए, because आपके फ्रेंड्स के लाइफ में कोई ना कोई है, वो लोग उनके रिलेशनशिप के बारे में कुछ बताते रहते हैं एंड you feel कि यार मेरे लाइफ में कोई तो नहीं है, मुझ मेरे लाइफ में भी तो किसी को आनी चाहिए। इस तरह से ना आपको तकलीफ़ होती रहती है अंदर से। बैड फॉर्चून और सॉरी बैड लक और मिस फॉर्चून, आपको लगता है कि आपका ही बैड लक चल रहा है, इसीलिए आपको कोई नहीं मिल रहा है। विक्टिम, एक्चुअल में ना आप विक्टिम ही हो, आप गलत सोच रहे हो खुद के बारे में। आपके लाइफ में भी कोई आएगा, ऐसा नहीं है कि आपके लाइफ में कोई नहीं आएगा, आएंगे, ठीक है, लेकिन थोड़ा पेशेंस रखो। जैसे कि यहाँ पे अभी दिख रहा है कि रिकॉन्सिलेशन होगा, तो वो इंसान को भी आपके लाइफ में आने के लिए टाइम चाहिए। और कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पे कॉल भी दिख रहा है, कॉल या मैसेज आपको मिलेगा कुछ लोगों के लिए। साइकिल्स रिवोल्यूशन फेज, आपने जो भी सहा है, जितना भी प्रॉब्लम्स आपने सहा है, आपके करियर लाइफ में हो या फिर पर्सनल लाइफ में हो, वो एक फेज था जो कि ख़त्म हो गया है। आप अभी एक ट्रांसफॉर्मेशन से आप गुजर चुके हो और एक न्यू पर्सन में आप तब्दील हो चुके हो। फेरीज, एक fairy tale kind of love story होगी आपकी, पहला प्यार या बचपन का प्यार टाइप चीज़ें आपके लाइफ में आने वाली है, ठीक है। इनर चाइल्ड, तो ये पर्सन से आप जब मिलोगे ना, you will feel कि मैं ये पर्सन के साथ जैसा मैं हूँ या जैसी मैं हूँ वैसे उसके सामने मैं रह सकती हूँ। शो अप करने की ज़रूरत नहीं है या दिखावट करने की ज़रूरत नहीं है, एक मास्क के साथ रहने टाइप की चीज़ें आपके लाइफ में नहीं होगी। रिकॉन्सिलेशन है, मैंने पहले ही बोला है, रिकॉन्सिलेशन आपका होगा ही होगा। आइदर आपका पहला प्यार है या चाइल्डहुड फ्रेंड, उस टाइप की चीज़ें हैं आपके लाइफ में। येस कार्ड ये कंफर्म कर रहा है कि जितनी भी चीज़ें यहाँ पे मैंने बोली है ना, वो सब चीज़ें होकर ही रहेगी आपके लाइफ में। किसी के लाइफ में लव, अगर आप लव लाइफ के बारे में देख रहे हो तो आपके लाइफ में रिकॉन्सिलेशन है। अगर आप करियर लाइफ में देख रहे हो तो भी आपके एक जहाँ पे आप पहले जॉब कर रहे थे वहाँ से जॉब ऑफर आने के चांसेस है, या फिर आपको प्रमोशन मिलने के चांसेस है, पैसे आपके बढ़ेंगे, उस टाइप की चीज़ें यहाँ पे मुझे दिख रही है। और आप पैसे बहुत सेव करोगे, ठीक है, जो कि आपके फ्यूचर में बहुत काम आने वाला है। तो ये रीडिंग था about the unexpected blessings coming in your life very very soon. Take care and be safe, and guys subscribe करो चैनल को, okay, and take care and be safe. Thank you, bye.